नमस्कार बच्चो चलिए हम लोग ने क्या पढ़ा था बच्चो हम लोग ने लाश्ट क्लास में पढ़ा था बलड और आज हमें उस बलड के टॉपिक को लिखना है और साथ ही हुमन ठीक है हुमन के बारे में ये पढ़ना है कि आकिरकार उनमें बलड किस तरीके से सर्कुले दीजिए कुछ जो मैंने आपको थोड़ा बहुत बताया था उसके बारे में थोड़ा लिखवा देते हैं ठीक है कि चलिए लिखें जरह कि अब लेगे ब्लड इस रेड कलर लिक्विड कि ब्लड इस रेड कलर लिक्विड पर लिख लेते हैं ठीक है ब्लड इस रेड कलर लिक्विड विच शर्कुलेट्स इन आवर बॉड़ी विच शर्कुलेट्स इन आवर बॉड़ी वानरे विच वानरे वानरे स्टकुलेट्स शर्कुलेट्स on ओंडोंड़ी कॉमा डबलो बी-सी एंड प्लेटलेट्स एंड प्लेटलेट्स ठीक है चलिए पहले प्लाजमा के बारे में लिखेंगे ब्लाजमा के बारे में लिखेंगे gather the liquid part of blood is called the liquid part of blood is called plasma the liquid part of blood is called plasma the liquid part of blood is called plasma it is a colorless liquid it is a colorless liquid which contains about 90% water which contains about 90% water which contains about 90% water and it also contains and it also contains Dissolved substance Dissolved substance such as proteins Dissolved substance such as proteins Digested food Hormone Urea etc. Hormones Urea etc. अब लिखेंगे A red in color due to the presence of due to the presence of a red in color due to the presence of a red pigment called hemoglobin called hemoglobin called hemoglobin spelling लिखेंगे RBC RBC carries oxygen RBC carries oxygen RBC carries oxygen from lung to cells of the body from lungs to cells of the body and CO2 and CO2 and CO2 also and maybe a it does not have nuclei and it does not have nuclei it does not have अगला लिखेंगे white blood cell अगला लिखेंगे white blood cell लिखें white blood cells लिखेंगे white blood cells लिखेंगे इभेंगे to protect us from disease from disease because it makes antibodies in our body it makes antibodies in our body to enhance our immunity to enhance our immunity to enhance our in immunity therefore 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 they are called soldiers of the body therefore they are called they are called soldiers of our body last leaving the platelets last leaving the platelets chalyye licking a layo platelets help in the coagulation of blood platelets platelets help in the coagulation of blood this is clotting of blood we get it in a coagulation of blood in a cut or wound in a cut or wound okay chalyye hindi wale licking chalyye hindi wale licking a rakt a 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 जो हमारे सरीर में परिवहन करता है जिसके चार महत्वपून कारक है जिसके चार महत्वपून कारक है जो हमारे सरीर में परिय करता है जिसके चार महत्वपून कारक है प्लाज्मा लाल रख्त कोशिगाए स्वेत रख्त कोशिगाए प्लाजमा लाल रक्त को शिखाएं सुवेत रक्त को शिखाएं और पट्टी काणू चलो अब लिखेंगे तरह प्लाजमा के बारे में लिखो बच्चो लिखे लिखेंगे प्लाजमा रक्त का तरल भाग है प्लाजमा रक्त का तरल भाग है जो एक रंगहीन पदार्थ है जो एक रंग हीन मतलब क्या जिसमें कलर नहीं होता ठीक है रंग हीन पदार्थ है रंग हीन पदार्थ है प्लाजमा में नब्बे परतीसत जल होता है प्लाजमा में नब्बे परतीसत जल होता है ठीक है और बाकी और बाकी पदार्थ इसमें घुलेवे होते हैं जैसे प्रोटीन, हॉर्मोन, प्रोटीन, हॉर्मोन, डेजिस्टटट फूड यूरी एक्सेक्टरा ठीकैं यूरी आधी ठीकैं डेजिस्टटट फूड के हिदी में क्या बोलोगे पचित भोजन ठीकैं पचित भोजन, प्रोटीन, पचित भोजन, हॉर्मोन, यूरिया, आदी RBC के बारे में लिखो चलो यानि क्या लाल रक्त कोशिक आए लिखो यह लाल रंगी होती है क्योंकि एक लाल लवक एक लाल लवक इन में उपस्थित होता है जिसे हेमोगलोबिन कहते है जिसे हेमोगलोबिन कहते है हेमोगलोबिन कहते है ठीक है आगे देखिए हाँ जी लिखेंगे लाल रक्त को शिखाए ऑक्सीजन ऑक्सीजन को फेफडो से सरीर की कोशिकाओं में लेके जाता है लाल रक्त कोशिकाओं ऑक्सीजन को लाल रक्त कोशिकाओं ऑक्सीजन को फेफडो से सरीर में लेके जाता है जबकि CO2 को सरीर से फेफ़ड़ों में लेके जाता है इनके पास कोई केंदरक नहीं होते इनके पास कोई केंदरक नहीं होते चलिए अब लिखेंगे स्वेत रख्त कोशिकाएं लिखेंगे यह बिमारियों और संकरमन से लड़ता है यह बिमारियों और संक्रमन से लड़ता है और हमारी रक्षा करता है यह हमारे सरीर में यह हमारे सरीर में प्रतिरक्षी बनाता है और बिमारियों से लड़ने में साहिता परदान करता है और बिमारियों से लड़ने में साहिता परदान करता है बिमारियों से लड़ने में साहिता परदान करता है इसलिए इन्हें, इसलिए इन्हें, इसलिए इन्हें, इसलिए इन्हें, सरीर का रक्षक भी कहते हैं सरीर का रक्षक भी कहते है ठीक है उच्छो अब लास्ट लिखो पट्टी काणू जल्द लिखो लास्ट पट्टी काणू लिखिए पट्टी काणू पट्टी काणू कटे हुए अंग कटे हुए अंग से बहते हुए रक्त कटे हुए अंग से बहते हुए रक्त का ठक्का जमाने के काम आता है रक्त का ठक्का जमाने के काम आता है ठीक है जी? ठीक है बच्छो? कटे हुए अंग पर रक्त का ठक्का जमाने के काम आता है ठीक है? चलिए अब हम blood circulatory system पढ़ते हैं कि आखिरकार blood कैसे circulate करता है body के अंदर hurt पढ़ेंगे लेकिन उससे पहले मैं तीन बाते बताना चाहूँगा और वो तीनों बाते यहां पर पढ़ाऊँगा जो बहुत ज़्यादा बच्चों important है ठीक है अगर time आज बचा तो मैं hurt करा दूँगा नहीं तो आज मैं आपको सबसे पहले ये कहना मैं capillaries, arteries और क्या होता है भाई veins इन तीन के बारे मैं पहले जानकारी दूँगा उसके बाद hurt कराऊँगा अगर time बच गया तो ठीक है चलिए क्योंकि आज बहुत सारी classes है ठीक है और हमें बहुत सारे चीजों को पढ़ना है बच्चों और बिल्कुल deeply पढ़ना है इसलिए क्योंकि मैं जल्दी बाजी भगा भगा कि आप लोगों को नहीं कराना चाहता है एक एक चीज को मिल्कुल clear करके चलना चाहता हूँ इसलिए ध्यान से सुने जरा जोब मैं कराने जा रहा हूँ ठीक है बच्चों कैपिलरीज के बारे में वेंस के बारे में और आर्टरीज के बारे में ठीक है चलिए सुरू करते हैं जरा एक मुटी का टायम देना बच्चों झाल बच्चों करते हैं कि अच्छ चलिए अच्छ शुरू करते हैं तो टॉपिक लिजिए आर्टरीज वेंज और कैपलरीज टॉपिक लिखेंगे बच्छो ठीक है टॉपिक लिखेंगे बच्छो आर्टरीज वेंज और कैपिलरीज हिंदी में धमनी, सिराएं और केशिक आएं ठीक है जी चलिए ये टॉपिक सुरू करते हैं आज बहुत इंपोर्टन टॉपिक है एक्जाम में कभी कभी एक नंबर का या दो नंबर का पूछ लिए जाता है इसलिए कराना थोड़ा जरूरी है ठीक है चलिए एके करके इसके उपर बात करेंगे हम ठीक कि मैं एक मिनट का बेट कीजिएगा थोड़ा सा मैं तोच रहा हूं और इसको बढ़िया कर दिया जाए ठीक है और ज्यादा बैटर कर दूं इसको मैं कि जितना ज्यादा डीप पढ़ेंगे हम लोग उतना हमें कंफ्यूजिन कम से कम होगा सही बात है कि जातर एक्जाम में वैसे आर्टरी और वेन ही पूछा जाता है मैं आपको रियल बताओ तो ठीक है लेकिन वहीं कोई भरोसा नहीं है किस दिन पूछ लिए जादा तो फिर क्या करेंगे हम ठीक है चलिए सुरू करते हैं तो पहले हम आर्टरी और वेन पढ़ेंगे और जब वह पढ़ लेंगे उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे ठीक है चलिए तो को क्या करना है ऐसे टेबल बनानी है मैं पहले आर्ट्री का पॉइंट लिखाँगा फिर वेन का फिर आर्ट्री का फिर वेन का तो ऐसे करके मैं आर्ट्री और वेन के सारे पॉइंट लिखवा रहा हूं आप एक एक करके लिखिए फिर उसको समझेंगे ठीक है चलो लिखो ब blood from hurt to tissue from hurt from hurt to tissue from hurt to tissue except pulmonary artery except pulmonary artery accept pulmonary artery ठेकर अब वेन में लिखिए वेन में सेरा में वेन में लिखिए लिखिए अल वेन अल वेन्स अल वेन्स ब्रिंग डी ओक्जिजनेटीड ब्लड अल वेन्स bring deoxygenated blood from tissue to the heart from tissue to the heart from tissue to the heart except pulmonary vein except pulmonary vein except pulmonary vein ठीक है अब second point आर्टरी में second point लेखो दे आर थिक वाल्ड दे आर थिक वाल्ड वाल्ड दिवारें डबलू ए डबल एल एल एडी थिक वाल्ड अब लिखेंगे इस में वेन में दे आर थिन वाल्ड दे आर थिन वाल्ड थिन पतली ठीक है थिन वाल्ड third point लिखेंगे artery में they do not have valves valves की spelling लिख देता हूँ they do not have valves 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 और vein में क्या लिखेंगे vein में क्या लिखेंगे they are provided they are provided with valves they are provided with valves they are provided with valves fourth point इसमें लिखेंगे artery में fourth point लिखो the blood flows the blood flows in them the blood flows in them with a high pressure the blood flows in them with a high pressure artery में लिखेंगे the blood flows in them with a high pressure और veins में क्या लिखेंगे the blood flows slowly the blood flows slowly veins में लिखो the blood flows slowly fifth part लिखेंगे fifth part लिखेंगे artery में लिखो they are deeply seated they are deeply seated यानि यह क्या होते हैं भाई यह सरीर के अंदर ठीक है काफी गहराई में यह होती है क्या आर्टरी आर्टरी गहराई में होती है ठीक है they are deeply seated और इसका लिखेंगे veins का they are superficial they are superficial मतलब muscle के पास ही रहती है they are superficial ठीक है छटे स्विक्स्त में इसमें आर्टरी में लिखेंगे the lumen of an artery is narrow the lumen l-u-m-e-n the lumen of an artery the lumen of an artery is narrow मतलब lumen समस्ते क्या होता है lumen मतलब होती है जगा lumen क्या होती है जगा अब भई pipe अंदर माल लो इतनी मोटी pipe ले लूँ मैं ऐसे कह दूँ कि भाई माल लो मैंने इतनी मोटी pipe ले ली लेकिन वो pipe ना अंदर से इतनी मोटी है तो जगा क्या बचेगी जगा क्या बचेगी बिल्कुल थोड़ी सी माल लो मैं ये कहता हूँ कि भाई ये pipe इतनी मोटी pipe है कोई लेकिन वो अंदर से इतनी चोड़ी है तो जगह तो इतनी थी बची ना पानी तो इतने से हिस्से में निकलेगा तो मतलब हमने क्या देखा हमने ये देखा कि भाई एक pipe जो है वो है बहुत मोटी लेकिन उसके अंदर से निकलने की जगह क्या है कम तो यही जगह को ही कहते है ल्यूमिन ठीक है अब मान लो एक pipe इतनी है एक pipe इतनी है और वो बस इतनी मोटी है वो बस इतनी मोटी है तो मतलब क्या हुआ हमने क्या देखा कि इनकी wall मोटी है और इसकी wall पतली है लेकिन इसमें निकलने की जगह क्या है कम और इसमें लगेनले की जगह क्या दिखरी तुम्हे जादा तो मतलब हमें क्या मतलब है हमने क्या पढ़ा कि जो artery होती है ना artery artery की walls जो होती है वो मोटी होती है और veins की wall जो होती हो वो पतली होती है, लेकिन blood को बहने के लिए जो जगह होती है इसमें होती है कम, इसमें होती है ज्यादा, इसलिए इसके अंदर high pressure के साथ blood बहता है और इसके अंदर low pressure मतलब slowly slowly बहता है, बात समझ मागी? तो ये diagram है artery का और ये diagram है vein का, ठीक है? चलिए तो मैंने क्या लिखुआ है? the lumen of an artery is narrow और vein में क्या लिखुआगे? the lumen of a vein the lumen of a vein is wide the lumen of the lumen of a vein is wide the lumen of a vein is wide ठीक है? पल्ले पढ़ गया वाइस अभी को क्या होती है artery? तो ध्यान से सुनेंगे artery क्या होती है? पहले हिंदी वाले लिख लो एक काम करो लिख लो लिख लो लिखवाई देता हूं हिंदी को फिर समझा दूँगा hurt तो मुझे लग रहा last class में ही होगा ने तो री next class में ही होगा ठीक है? प्योंकि इसमें भी बाते बतानी है कुछ लेगो हां जी, artery, धमनी धमनी में लिख लो लेगो सभी धमनिया सभी धमनिया oxygen युक्तरक्त oxygen युक्तरक्त दिल से उत्तकों तक लेके जाती है दिल मतला हिर्दे से उत्तकों तक लेके जाती है सभी धमनिया oxygen युक्तरक्त oxygen यूक तरक्त दिल से उत्तकों तक लेके जाती है फुस फुस ये धमनी को छोड़ कर फुस फुस ये धमनी को छोड़ कर फुस फुस ये धमनी को छोड़ कर ठीक है अब सिरा में लिखेंगे लेगे, सभी सिरा आउक्सिक्रित रक्त लेकर जाती है मतलब CO2 वाला आउक्सिक्रित रक्त लेकर जाती है जो उत्तक से हिर्दे की तरफ लेकर जाई जाती है फुस्फुसिये सिरा को छोड़ कर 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 ठीक है ठीक अब धमनी में दूसरे पॉइंट लिखो लिखो इसकी दिवारे मोटी होती है इसकी दिवारे मोटी होती है अई इसमें लिखेंगे इसकी दिवारे पतली होती है दिवारे मतलब भितियां ठीक है दिवारों के प्रैकेट में भित्ती लिख सकते हो भित्ती ठीक है इसकी भित्तियां मोटी होती है और इसकी भित्तियां पतली होती है 3rd point लिखेंगे इनमें कपाथ नहीं होते ओल्स का मतलब कपाथ कोफार्थ किस नेमें किस तरफ की जगह फार्ग तब सब्सक्राइब किस तरह की बाप होती है है जलिये लिखेंगे इसमें कपाथ नहीं होते हैं और सिराओं में लिखेंगे इन में कपाट होते है ठीक है लिखो अब दमनी में लिखो पॉइंट नमबर चार लिखो इसमें रक्त दाब के साथ बहता है इसमें रक्त अधिक दाब के साथ बहता है ऐसा लिखना इसमें रक्त अधिक दाब के साथ बहता है जबकि सिराओं में क्या लिखोगे सिराओं में क्या लिखोगे इसमें रक्त बहुत कम दाब के साथ बहता है इसमें रक्त बहुत कम दाब के साथ बहता है इसमें रक्त बहुत कम दाब के साथ बहता है ठीक है चलो अब इसमें लिखो पांचवा पॉइंट लिखो यह गहराई में इस्थित होते हैं यह सरीर की गहराई में इस्थित होते हैं यह सरीर की गहराई में इस्थित होते हैं यह शरीर की गहराई में इस्तित होते हैं और दूसरे में क्या लिखोगे बोलो भई अगले में क्या लिखोगे क्या था देवर सूपरफीसियल हा लेखेंगे यह बहारी हिस्से में इस्थित होते हैं यह बहारी हिस्से में इस्थित होते हैं है इसरेस्मर से बहारी जैसे में है इस्ते होते हैं कि अब छाऀने लिखेंगे है यह है लिखेंगे है लुमिन का मतलब मैंने कि थी बताइघा यह है जगए तो लिखेंगे कि इन में इन में रक्त बहने की जगा कम होती है और सीरा में क्या लिखेंगे इन में रक्त बहने की जगा अधिक होती है ठीक है चलो अब बात आती है कि भई मैंने सारी बाते समझा दी इन में रक्त बहने की जगा ज़्यादा होती है इन में कम होती है सारी बाते हो गई अब बात आते हैं अब किसकी बात आती है capillaries ठीक है तो आखिर का capillaries क्या होती है बच्चो वो जरह ध्यान से बढ़ते हैं एक बार ठीक है मैंने इसके notes बनाए है मैं भी बताता हूँ क्योंकि आपके book में नहीं है लेकिन मैंने देखा है कई बार ये पूछ लिए गए है एक मिट मैं जरह notes निकाल लू फिर आपको लिखवाता हूँ चलिए लिखें जरह लिखो capillaries के बारे में लिख लेंगे पहले इंगलिस वाले capillaries के बारे में लिखो the artery divides into the artery divides into क्यों मुझे पता है book में ये है नहीं लेकिन फिर भी exam में पूछे जाते हैं इसलिए मैं पहले इसके notes बना के लेकर आया था ठीक है और आपको नहीं विश्वास है तो आपको इस sample paper उठाना आपको किसी ने किसी year में ये पक्का इसका question आपको दिखाई दे जाएगा these small branches are called capillaries these small branches are called capillaries ठीक है ठीक है और अगर आपको capillaries देखनी हो तो आप देख सकते हैं किसी भी इनसान की आँख ठीक है ऐसे बड़ी करना तो आपके किनारे में आपको ना लाल लाल सी पतली बहुत ही पतली पतली line दिखाई देंगी ठीक है नसे दिखाई देंगी वही आपकी capillaries होती है ठीक है आगे लिखिए चलिए लिए लिए जिरा यही लिखिए झाल झाल देखिए उच्छो चैपिलेटी के बारे में देखिए पैला पॉइंट देहेव वाल्स देहेव वाल्स विच नौर वेरी थिक विच नाइदर थिक नौर थिन विच नाइदर थिक नौर थिन नौर थिन निखेंगे next line लिखेंगे it exchange the materials between blood and surrounding cells it exchange materials between blood and surrounding cells ठीक है चलो इसके ज़्यादा काम है नहीं तो इतना ही लिखने आपको ठीक है example के लिख सकते हो our eye हमारी आख ठीक है our eye हमारी आख हिंदी वाले लिखो हिंदी वाले लिखो बही जरा लिखो जब धमनी कई सारी कई सारी छोटे छोटे कई सारे छोटे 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 जब धमनी कई सारे छोटे छोटे हिस्सों में तूट जाती है कई सारे छोटे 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 पतले हिस्सों में तूट जाती है और और वह सभी हिस्से उत्तकों तक जा मिलते हैं उत्तकों तक जा मिलते हैं उत्तकों तक जा मिलते हैं उन्हीं हिस्सों को केसी काए कहा जाता है ठीक है जी चलो अब लिखो जरा इसके नीचे पहला पॉइंट यह ना अधिक लिखो इनकी बित्तिया ना अधिक मोटी होती है ना पतली ठीक है आगे लिखेंगे आगे लिखेंगे यह यह खनी जो जरी यह पदार्थों यह पदार्थों का आदान परदान रक्त दुआरा करते हैं यह पदार्थों का आदान परदान रक्त दुआरा करते हैं और अपनी आसपास की कोशिकाओं के लिए काम करते हैं के लिए काम करते हैं ठीक है और आपको क्या करना बच्छो अब इसका एक्जामपल लिखना चाहो तो लिख सकते हो आई आई में हमें capillaries आराम से दिखाई दे जाती है ठीक है तो इस तरीके से बच्छो आर्ट्री वेन और capillaries बढ़ना बहुत जरूरी था क्योंकि कभी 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 क्योंकि देखो mostly आज तक देखो capillaries कभी पूछा नहीं गया है ठीक है मैं आपको real बात बताओं सबसे ज़्यादा पूछा गया है वो आर्ट्री और वेन के बारे में पूछा गया है वो जो मैंने 5-5 पॉइंट लिखवाए हैं तुम्हें वो इसी लिखवाए हैं क्योंकि ये 3 नंबर का कितनी बार आ चुका है ठीक है और जब भी आया है आर्ट्री और वेन आया है कैपिलरीज मैंने अपनी तरह से करवा दिया है कि इन फ्यूचर अगर कैपिलरीज के बारे में डैफिनेशन पूछ ले तो आप लिख सको ठीक है तो बच्चों ध्यान रखना कि ये मैंने आपको पढ़ा दिया है अब ये आर्ट्री कैपिलरी दिल के साथ जुड़कर फेफडों के साथ जुड़कर कैसे काम करती है ये नेक्ट क्लास में मैं आपको बिल्कुल डीपली इसके स्टड़ी कराऊंगा किस तरीके से दिल और फेफडे हमारे एक साथ जुड़े हैं और उनमें ये आर्ट्री वेन और कैपिलरी क्या काम करती है याद रखना जिस तरीके से जिस तरीके से रोड पे अगर आप चलते हैं आप क्या देखते हैं, रोड चलते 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 कई हिस्सों में टूट जाते हैं, फिर आप अगर कहीं हो, इधर मान लो राइट मुड़ गए तो कहीं किसी और रिलाके में पहुंच जाओगे, लेफ्ट मुड़ गए तो किसी और रिलाके में, ठीक है, उनकी बीच में जो छो से पहुंचाते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों आपको ही ध्यान रखना है, अगर कैपिलरी का ध्यान रखना है, तो याद कर लेना हमारा हाथ, यह मोटा, यह यह यला हिस्सा, यह हमारा क्या हो गया, यह हमारा आर्ट्री हो गया, और यह देखो, यह आगे जाके चोटे-चोटे टुकडों में तूट गया, तो ये उंगलियां जो है, चोटे-चोटे टुकडों में तूट गई, तो इसके मुकाबले तो बहुत पतली हैं, और नहीं ज्यादा मोटी हैं, तो ये क्या हो जाएंगी, पूरी तरीके से खतम, फिर लाज्ट टॉपिक एक्सक्रीशन रहेगा, वो हम दो क्लास में खतम कर देंगे, चलिए, तो आज की क्लास यहीं खतम करते हैं,